एक, दो। भाई नहीं टूटा यार, ये बर्फ़ की सिल्लियाँ भाई। और हाथ जम रहा है यार। मेरा हाथ जमने लगा है यार। सही में हाथ जमने लग गया, हाथ गंदा भी हो गया है। हे गाइस, क्या हाल है सभी का? I hope you all are good. मैं हूँ Rohit, so welcome back to the video. तो मैं आज आपको नैनीताल में एक ऐसी जगह लेके जाने वाला हूँ जहाँ पर पानी तक जम जाता है। नैनीताल शहर की सबसे ठंडी जगह भाई, बर्फ़ की सिल्लियाँ वहाँ पानी से मैं निकाल के लिटरली दिखाने वाला हूँ। फिलहाल मेरे पीछे खूबसूरत सी नैनीताल झील दिख रही है, तो यहाँ से वो लोकेशन कहाँ पर है अभी आप आगे जाके देखोगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। अभी तो मैं चिल्ड्रंस पार्क वाला जो एरिया है ना वहाँ पर को खड़ा हुआ हूँ। पहले इस झील का दीदार कर लेते हैं, आंखों में बसा लेते हैं। दो पाल नौकाएं भी सामने हमें दिख रही है जो अपने स्टेशन की ओर बढ़ती हुई। मौसम बहुत ही खूबसूरत हो रहा है, टेम्परेचर करीब इस वक्त 11-12 डिग्री के आसपास दिन में है। और समय की बात करते हैं, तीन बज रहा है, वही पाँच बजे के बाद ठंडा शुरू हो जा रहा है। लेकिन उस जगह पर जहां हम जाएंगे ना वहां अब भी लिटरली भाई पाँच छः डिग्री के आसपास टेम्परेचर हो रहा होगा मिनिमम, क्योंकि बर्फ़ जमी पड़ी है। मतलब बर्फ़ नहीं है, बर्फ़ की सिल्लियाँ सिल्लियाँ जमी पड़ी है। अभी हम आगे जाके देखेंगे। साथ ही साथ हम लोग टूरिज्म के ऊपर भी बात कर लेते हैं। कुछ खास भीड़ भाड़ हो नहीं रही है आज भी। आई होप कल होगी भीड़ जिस तरीके से हमने सोचा है, मतलब अनुमान लगा रखा है ना नैनीताल शहर में क्रिसमस और थर्टी फर्स्ट के टाइम पे तगड़ी भीड़ होने वाली है। लेट्स सी किस तरीके का रहेगा। <laughs> लेकिन आज तो ऐसा लग नहीं रहा है। लेकिन यहाँ पर ना अचानक से ही माहौल चेंज हो जाता है, ड्रास्टिक चेंज, और अचानक से फ्लोटिंग पॉपुलेशन जो नैनीताल शहर के अंदर अचानक से टूरिज्म, मतलब लोग आते हैं ना, पता ही नहीं लगता। अभी लाइक सामान्य सा माहौल चल रहा है, शाम को कुछ भी हो सकता है। मल्लीताल से होते हुए सीधे चल रहे हैं। लोकेशन का नाम है सूखा ताल, जिस जगह पर हमें जाना है। जैसे नैनीताल एक और जगह है सूखा ताल, वॉकिंग डिस्टेंस पे है। अगर लेक से अगर डिस्टेंस की बात करें तो करीब डेढ़ किलोमीटर के आसपास है। वॉकिंग पैदल करते हुए जा रहे हैं, नज़ारों का लुत्फ उठाते हुए। यहाँ से पहले हेरिटेज मार्केट, इसके बाद चीना बाबा मंदिर, फिर हाई कोर्ट और फिर आ जाता है सूखा ताल। मैं आ चुका हूँ चीना बाबा चौराहा के पास। अगर आप फोर व्हीलर लेकर आते हो देखो यहाँ से आगे को आ सकते हो, ये वन वे ही है और मैं आ रहा हूँ इस रोड से, तो ये भी वन वे है। यहाँ से आगे को जाके हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के आगे जाके एक और चौराहा टाइप पड़ता है, वहाँ से किधर को जाना है। मैं चाह रहा हूँ कि जितने भी लोग हैं भाई वो एग्जैक्ट उस जगह तक पहुँच पाए जहाँ पर मतलब मैं आप सभी को ले जाना चाह रहा हूँ। सूखा ताल चौराहा, यहाँ से जो रोड अंदर जा रही है ना, इधर को जाना है। पहले मैं रोड क्रॉस कर लूँ और यहाँ से आगे को जाके ये कालाढूंगी रोड है, हम कालाढूंगी यहाँ से जा सकते हैं और नैनीताल वापस यहाँ से नीचे जाना है। तो पहले हम जा रहे हैं सूखा ताल के अंदर। स्कूल की छुट्टी हो चुकी है, बच्चे आ रहे हैं। डेढ़ किलोमीटर पैदल चलने के बाद मैं उस जगह पर आ गया हूँ और ये पूरा सूखा ताल है। ठीक मेरे पीछे आपको एक लेक दिख रही होगी जो कि सूखी पड़ी हुई है, इसी वजह से इसको सूखा ताल बोलते हैं। और यहाँ पर क्या है ना, यहाँ पर धूप बहुत कम आती है, इस वजह से यहाँ पर पानी जम जाता है। तो ये पूरी आइसोलेटेड लेक है और बारिश के टाइम पे ये पूरा पानी से भरा रहता है, ये पूरा इलाका। तो हम थोड़ा आगे को चलते हैं जहाँ पर पूरा पानी जमा हुआ है। डेंस फॉरेस्ट के बीच में ये इलाका है और बड़े बड़े जो पेड़ दिख रहे हैं ना तो हम आगे को चलते हैं और भाई यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंडा लग रहा है। मेन टाउन के हिसाब से अगर यहाँ के टेम्परेचर की बात करें ना, इस वक्त दिन में भी करीब 10 डिग्री से नीचे टेम्परेचर हो रहा, पूरा गीला पड़ा हुआ है बिल्कुल यार। ऐसा लग रहा है यहाँ पर किसी ने पानी डाल रखा है, थोड़ा फिसलन भी हो रही है। अच्छा मैं यहाँ पर चलता हूँ तो कम से कम सही से चल पाऊँगा। थोड़ा अभी आगे को हम जाएँगे तो हमें पानी हल्का हल्का जमता हुआ दिखने लगेगा। ये इलाका कुछ ऐसा है ना, अगर हम अर्ली मॉर्निंग यहाँ पर आ जाए सुबह छः एक बजे तो कोई जानवर घूमते यहाँ पर ईजिली मिल जाएगा, क्योंकि बसासत से थोड़ा सा अलग है, बिल्कुल आइसोलेटेड जगह है ये। और सही में बताऊँ, डरावनी जगह है। दिन में इस तरीके से आने में भी थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, सही बताऊँ, कुछ ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं है कि अरे यार क्या मस्त जगह पर आ गए हैं। थोड़ी सी हॉरर टाइप है यार ये जगह। मैं सही अगर एक्सप्रेस करूँ तो मुझे कुछ ज़्यादा यहाँ पर आकर पॉजिटिव वाइब्स बिल्कुल नहीं मिल रही हैं। बट ये है कि यहाँ नैनीताल की सबसे ठंडी जो जगह वो यही है भाई। ये पूरी ही लेक जमी पड़ी हुई है पाले से। जिस तरीके से अगर आप डल झील गए होगे, जब बहुत ज़्यादा जाड़े होते हैं तो जम जाती है। इसी तरीके से पूरी ये जो लेक है ये पानी से जमी हुई है। हम कोई पत्थर उठाते हैं, पत्थर से एक बार देखते हैं। कोई मुझे बड़ा पत्थर यहाँ पर दिख नहीं रहा है जिससे मैं दिखा सकूँ। अगर ये बजरी कोई डालूँ तो मैं एक आध ये बजरी उठाकर, अगर मैं, इतनी ज़्यादा ठंडी हो रही है ना बजरी यहाँ पर मारता हूँ मैं। देखा भाई पूरी जमी हुई है यार, टूटा तक नहीं, टूटा भी नहीं। मुझे और बड़ा पत्थर चाहिए तोड़ने के लिए, और कोई बड़ा पत्थर है नहीं, मतलब इस पर चल चला जा सकता है। इतना ज़्यादा यहाँ पर जमा पड़ा हुआ है ना, पूरा पानी जम चुका है। मैंने ईटा उठा लिया है तो मैं देखता हूँ, इससे तो खैर टूट ही जाएगा और टूट ही जाना चाहिए ये। अबे भाई ये भी इतना बड़ा ईटा मारा, देखो फिर भी नहीं टूटा यार। मतलब कितनी थिक, मतलब कितनी थिक पाले की या बर्फ़ की लेयर जो है वो जमी पड़ी हुई है इस लेक में। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कितना ज़्यादा ठंडा हो रहा है इस जगह पर। सही में बहुत ज़्यादा ठंडा लग रहा है। मुझे आइस क्यूब्स भी जैसे दिख रहे हैं, देखो ये आइस क्यूब्स दिख रहे हैं यार, आइस क्यूब्स भी पड़े हुए हैं। ऊपर चलते हैं, यहाँ पर तो टूटे हुए आइस क्यूब्स दिख रहे हैं। चलो क्या पता ऊपर कुछ और हमें देखने को मिल जाए। यहाँ पर मुझे आइस क्यूब्स के ढेर दिखने लगे हैं यार। ये देखो, अबे भैंस की पूंछ, ओए तेरी आइस क्यूब्स, ओए होए, अबे ice cubes, ice cubes, oh my god, अबे कितना बड़ा है ये, शिट मैन। ओ तेरी, ये तो उड़ भी नहीं रहा यार। ओ भाई ठंडा, एक दो, ओ भाई बर्फ देख रहे हो।
तेरी ओ माय गॉड कि कहाँ आ गया यार मैं? शिट मैन इतना ज़्यादा ठंडा। ओ बॉय ये तो पूरा ही जमा पड़ा है। सो लिटरली पानी जम जा रहा है। ये भी मैं फिसल ना जाऊँ, एक बार मैं अपना थोड़ा सा सेफ़ होकर। ओए शिट पानी की सिल्लियाँ मतलब बर्फ़ की सिल्लियाँ तैर रही हैं यार यहाँ पर तो। ये नहीं एक्सपेक्ट करा था कि इतनी मोटी मोटी सिल्लियाँ मुझे दिख जाएँगी यार। ये बर्फ़ की सिल्लियाँ भाई। और आज जम रहा है यार। शिट मैन वो तेरी सही में नैनीताल की सबसे ठंडी जगह भाई, यही है, आजकल तो यही है भाई। आने वाले दिनों में नैनीताल में जब बर्फबारी होगी, कुछ ऐसा ही माहौल रहने वाला है। और ये बर्फ़ की सिल्लियाँ देखकर तो सही में भाई मैं क्या ही बताऊँ यार। और हाथ में भी नहीं आ रही है और हाथ जम गया है मेरा सही में। यहाँ तापमान भी करीब ज़ीरो डिग्री के आसपास है, इससे नीचे ही होगा, तभी रात को तो माइनस टू भी चला जा रहा है, तभी ये इतनी मोटी बर्फ़ की सिल्लियाँ दिख जा रही हैं। <laughs> यार तोड़ने में मज़े आ रहे हैं यार मुझे तो ये बात तो है। मेरा हाथ जमने लगा है यार, सही में हाथ जमने लग गया, हाथ गंदा भी हो गया है। यहाँ पानी चलो इसी से धो लेता हूँ, कम से कम ये गंदा हाथ बहुत हो गया मेरा। ओ भाई शिट मैन ओ भाई ये तो और ज़्यादा ठंडा हो रहा है यार। ऐसा लग रहा है भाई मैं सही बताऊँ, जिस तरीके से मतलब आइस क्यूब्स बनाए जाते हैं एग्जैक्टली आइस क्यूब्स का एक नेचुरल प्रोसेस है और ज़ीरो डिग्री से नीचे तापमान चाहिए आइस क्यूब्स बनाने के लिए और ये नेचुरली इस तरीके से आइस बन रही है और ये है सूखा ताल और सामने पानी जमा हुआ है। अभी हमने ईट मार के देखी, ईट मार के भी नहीं टूटा यार। बड़ा ही ध्यान से उतरना पड़ेगा, हम नीचे आराम आराम से गिर ना जाऊँ क्योंकि यहाँ सारा हर तरफ़ आइस क्यूब आइस क्यूब ये पड़े हुए हैं ना। विश आई कुड ईट नहीं लेकिन गंदा पानी है यार, इसे ऐसे ही तोड़ते रहो, इसे भी तोड़ लेते हैं। वैसे तोड़ने में ज़्यादा मज़े आ रहे हैं, सही बताऊँ यार मैं। मुझे आ, देखो कितनी ज़्यादा थिकनेस है, कितना ज़्यादा थिकनेस है इसकी। तो इस पर चला भी जा सकता है, मतलब अगर ये पूरा और जमी हुई होती है मैं नीचे जाके चल भी लूँ, लेकिन यार अगर गलती से कहीं पतला और नीचे घुस गया तो वो ठीक नहीं रहेगा। तो एक दो टूटा ही नहीं यार, लेकिन आराम से नीचे उतरते हैं। तो हाथ सही में जम गया, मुझे थोड़ी धूप चाहिए क्योंकि इस इलाके में बिल्कुल भी धूप नहीं है। हाथ सही में जम रहा है यार वो मैं, लेकिन मज़ा आ गया। It was great to be है। ऐसा करते हैं दोबारा एक, एक और बड़ा पत्थर लेते हैं और तोड़ने की कोशिश करते हैं। ये वाला पत्थर लिया जाए, चलो ये पत्थर लेके चलते हैं वहीं पर कोई, और इस पत्थर को दोबारा फेंक कर देखते हैं क्या ये उससे भारी है, ईंटे से तो भारी है ये, और इससे टूट ही जाना चाहिए जो वहाँ पर को बर्फ़ जमी हुई है पूरी। Let's see let's see ईटा ईटा तो देखो सामने हमारा पड़ा हुआ दिख रहा है, टूटा ही नहीं। अब देखते हैं ये वाले पत्थर से ये टूटता है या नहीं। वैसे मुझे लग रहा था टूट जाएगा, लेकिन let's see दोबारा अगर टूटता है तो। ये एक दो एक दो, भाई नहीं टूटा यार। ये एक किलो से ऊपर का, एक डेढ़, ढाई किलो का पत्थर तो होगा। ढाई किलो के हाथ से ढाई किलो का पत्थर फेंका गया, फिर भी इतनी ज़्यादा थिकनेस है भाई बर्फ़ की, नहीं टूटा ये जो पाला है। बहुत ज़्यादा ठंडा है मैन। चलो अब यहाँ से निकल रहे हैं, बहुत ज़्यादा ठंडा लग रहा है। देखा फिर नैनीताल की सबसे ठंडी जगह कुछ ऐसी है, देखो हर चीज़ जम जा रही है यहाँ पर। So this is it for today I hope you enjoyed the video at last आपको क्या करना है चैनल को लाइक सब्सक्राइब जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसे तोड़ो, मोड़ो, जोड़ो, जो भी करो दबाना ज़रूर। मिलेंगे आपसे कोई और वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बुशुम।